अगर हम हिंदू होते हैं तो हम मंदिरों में आपके साथ प्रवेश करके पूजा करते हैं, अगर हम हिंदू होते हैं तो आपके साथ बैठ के खाना खाते हैं। हम हिंदू नहीं हैं, हम दलित हैं, हम पिछड़े हैं, अति पिछड़े हैं और यादव हैं। हमें हिंदू बनने का कोई शौक नहीं है, क्योंकि हम जन्मजात से हिंदू हैं, हिंदू थे और हिंदू रहेंगे। नरेंद्र मोदी और भाजपा आरएसएस के लोगों को प्रमाण लेने की ज़रूरत है कि हम हिंदू हैं। मनीष यादव और मनीष पासवान, मनीष चौधरी आज भी दलित है, कल भी दलित रहेगा और हमें स्वाभिमान है, चूँकि भीमराव अम्बेडकर जिन्होंने संविधान को लिखा, जिन्होंने आरक्षण दिया, वो दलित थे। वो कहते थे हक से कि हम दलित हैं, तो आज हम भी कहते हैं कि हम दलित हैं, हम यादव हैं, हम पासवान हैं और हम रहेंगे। आपने Public Station ने भी एक इंटरव्यू किया था जहां यादव हो, पासवान जी सब मिलकर मूर्तियां बना रहे थे और फिर उन मूर्तियों को पूजने के लिए उन्हें रोका जा रहा था। तो हमारा तो अधिकार शुरू से था, अधिकार तो उन लोगों को नहीं था। हमें हमारा अधिकार तो छीना गया इतने साल से, और हमारे जो आज अधिकार छीन के बैठे हुए थे, caste census आने के बाद उनके पेट में दर्द होने लगा। तो दर्द लाजमी है, हम लोग दवा भी तैयार रखे हुए हैं। बस जल्द से जल्द हम सरकार से डिमांड करेंगे कि हम लोगों को जनसंख्या के आधार पर पुनः आरक्षण का प्रावधान दिया जाए और हमारी भागीदारी को विश्वविद्यालय हो, न्यायालय हो, सचिवालय हो, चिकित्सालय हो, वहाँ पे हमारी हिस्सेदारी को पुनः वहाँ पे रखा जाए। जातीय जनगणना आ गई है, अधिकार हर जगह अधिकार, मंदिर में, शिक्षक में, न्यायालय में, सचिवालय में और हर जगह हम लोगों को अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लड़ते रहेंगे। कृष्णा यादव नाम का एक लड़का जो यूजी और पीजी दोनों में गोल्ड मेडलिस्ट रहा, मधेपुरा का लड़का था, उस लड़के को इंटरव्यू में छांट दिया गया। गोल्ड मेडलिस्ट एक विश्वविद्यालय का समझते बहुत बड़ी चीज़ होता है, उसको इंटरव्यू में छांट दिया गया ये कहकर कि तुम्हारा इंटरव्यू अच्छा नहीं होता है। दो बार का गोल्ड मेडलिस्ट लड़का, उसके लिए मैंने लड़ के विश्वविद्यालय से सारे रिजल्ट को मैंने रद्द करवाया और उसका जो नया रिजल्ट आया उसमें उस लड़का का नाम है।
Bihar में जाति आधारित जो जनगणना हुआ है उसको पब्लिश कर दिया गया है। हमारे साथ में मनीष यादव है, पटना यूनिवर्सिटी के छात्र संघ के पूर्व अध्यक्ष है और साथ में जाप के नेता भी है। मनीष जी, जातीय जो जनगणना हुआ है उसको पब्लिश कर दिया गया है, बहुत लोगों को पेट में दर्द हो रहा है।
देखिए, दर्द होने दीजिए और दर्द लाजमी भी है। इतना ये लोग खा लिए हैं इतने वर्षों में कि दर्द होना बहुत लाजमी था। अब ये बाहर भी आएगा हो सके तो कहीं ना कहीं जिनका अधिकार अगर आप खा के बैठिएगा और कैपेसिटी से ज़्यादा जब खा लीजिएगा तो पेट में दर्द और पाचन क्रिया में कहीं ना कहीं आप लोगों को दिक्कत होगी ही। तो वैसे लोगों को दिक्कत हो रही है और लाजमी थी दिक्कत। अब दिक्कत को कहीं ना कहीं हम तो ये नहीं कहेंगे बढ़ाने की ज़रूरत है, लेकिन उनकी दिक्कतों को ख़त्म करने की ज़रूरत है जिनको उनके अधिकार का हक भी नहीं मिल पा रहा था।
किनका हक मना कौन खा लिया था भाई, क्या दिखाइए बताइए।
अरे भाई आप देख लीजिए, इस बिहार में 80 से 90% पिछड़ों, अति पिछड़ों की आबादी है, लेकिन आप विश्वविद्यालय में चले जाइए, विश्वविद्यालय में 3 से 4% है।
आप चले जाइए न्यायालय में जहां शून्य के बराबर है, आप चले जाइए सचिवालय में जहां मुश्किल से 3 से 4% होंगे। तो जितने सरकारी और गवर्नमेंट, सेंट्रल हो या स्टेट गवर्नमेंट हो, सब में हमारी जो हिस्सेदारी है, हमारी संख्या 90%, हम 3 से 4%, तो कहीं ना कहीं हमें हमारा अधिकार तो छीना गया इतने साल से, और हमारे जो आज अधिकार छीन के बैठे हुए थे, caste census आने के बाद उनके पेट में दर्द होने लगा। तो दर्द लाजमी है, हम लोग दवा भी तैयार रखे हुए हैं। बस जल्द से जल्द हम सरकार से डिमांड करेंगे कि हम लोगों को जनसंख्या के आधार पर पुनः आरक्षण का प्रावधान दिया जाए और हमारी भागीदारी को विश्वविद्यालय हो, न्यायालय हो, सचिवालय हो, चिकित्सालय हो, वहाँ पे हमारी हिस्सेदारी को पुनः वहाँ पे रखा जाए।
नरेंद्र मोदी जी कह रहे हैं कि बिहार के जो लोग हैं ये भ्रष्टाचारी लोग हैं, ये लोग जहर घोलने का काम कर रहे हैं, जाति में बांट रहे हैं, वो लोग हिंदू पे बात करते हैं।
भाई तो आप बताइए कि अगर हम हिंदू थे तो हमें मंदिरों में क्यों नहीं प्रवेश आज भी किया जाता है? आप आज भी गांव में जाइए, एक तरफ जब बड़े घर के शादियों में जाइएगा तो वो ऊपर बैठ के खाना खाएंगे और दलितों और पिछड़ों को नीचे बैठा के खाना खिलाया जाता है। मैं बहुत दूर नहीं, मैं सीतामढ़ी की बात करना चाहता हूँ। मैंने अपनी आंखों से देखा, जब मैं एक शादी में गया वहाँ दलित भाइयों को नीचे बैठा के खाना खिलाया जा रहा था। ये स्थिति है। तो कौन हिंदू? अगर हम हिंदू होते हैं तो हम मंदिरों में आपके साथ प्रवेश करके पूजा करते हैं, अगर हम हिंदू होते हैं तो आपके साथ बैठ के खाना खाते हैं। हम हिंदू नहीं हैं, हम दलित हैं, हम पिछड़े हैं, अति पिछड़े हैं, और मेरा स्वाभिमान है कि हम दलित हैं, पिछड़े हैं, अति पिछड़े हैं और यादव हैं। हमें हिंदू बनने का कोई शौक नहीं है, क्योंकि हम जन्मजात से हिंदू हैं, हिंदू थे और हिंदू रहेंगे। नरेंद्र मोदी और भाजपा आरएसएस के लोगों को प्रमाण लेने की जरूरत है कि हम हिंदू हैं। मनीष यादव और मनीष पासवान, मनीष चौधरी आज भी दलित है, कल भी दलित रहेगा और हमें स्वाभिमान है, क्योंकि भीमराव अम्बेडकर जिन्होंने संविधान को लिखा, जिन्होंने आरक्षण दिया, वो दलित थे। वो कहते थे हक से कि हम दलित हैं, तो आज हम भी कहते हैं कि हम दलित हैं, हम यादव हैं, हम पासवान हैं और हम रहेंगे।
यादव कहाँ से दलित हो गया? यादव तो अपने आप को कहता है कि हम हिंदू है, गर्व से कहो हिंदू, मोनू मनेसर का सपोर्ट करता है।
देखिए, मोनू मानेसर जैसे विक्षिप्त मानसिकता के लोगों को हम लोग जानते भी नहीं कौन ये लोग हैं, ठीक है। और रही नहीं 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 नहीं, हमारी बात समझिए, एल्विस के लिए अगर हमने पोस्ट किया तो कहीं ना कहीं एक बात याद रखिए कि लड़ाई में एक ही लोगों का समर्थन किया जाता है जो सामने वाले को हरा सके।
एल्विस के लिए आप भी पोस्ट किए थे, हम देखे थे, क्या बात करते हैं बताइए।
तो जब सामने वाले को हराने के लिए मजबूत लोग हैं, अगर कोई पासवान भी, एल्विश पासवान भी होता तो मनीष यादव उसका भी समर्थन करता। एल्विश यादव वहाँ मजबूत था, कोई वहाँ नहीं दूसरा कंटेस्टेंट था, अगला को हराना था, इसीलिए हमने उसकी मदद की।
तो भाजपा का भी मदद करेंगे, सामंतवादी का भी मदद करेंगे, बताइए।
आप एक बात समझिए, जहाँ विचारधारा की बात, सुनिए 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 सुनिए, जहाँ विचारधारा की बात होगी, जहाँ राजनीतिक विचारधारा की बात होगी, नहीं बिल्कुल नहीं, जहाँ राजनीतिक विचारधारा की बात होगी वहाँ मनीष यादव पटना विश्वविद्यालय 2014 से हम लोग वहाँ राजनीति कर रहे हैं और उसी मानसिकता के खिलाफ लड़ रहे हैं।
जहाँ मुसलमान कैंडिडेट रहता था, हाँ बताइए।
उस मानसिकता के खिलाफ हम लोग चुनाव भी जीते हैं माननीय श्री लालू प्रसाद यादव के बाद। तो मनीष यादव उस मानसिकता के साथ मरते दम तक, ऐसा नहीं है कि हम चुनाव जीतने के बाद हमको भाजपा में आने का ऑफर नहीं मिला और चीज़ें नहीं मिली, लेकिन हम लोगों ने कभी वहाँ जाना पसंद नहीं किया। इस बात को याद रखिए, चूंकि हम लोग विचार से समझौता कभी नहीं कर सकते हैं।
बहुत लोग इस बात को कहता है, लेकिन जब टिकट मिलता है ना तो भाजपा में चला जाता है। आप भी चले जाइएगा,
नहीं नहीं, अरे हम आपको बता तो रहे हैं कि जिस विश्वविद्यालय से हमने चुनाव जीता वो कोई आम बात नहीं थी। ये हमारा मुद्दा है कि भाई जब caste census आ चुका है, जातीय जनगणना का रिपोर्ट आ चुका है, तो आप उन सभी जातियों को उनके संख्या के आधार पर तुरंत आरक्षण दीजिए। बस हमारी ये मांग है।
आपको भी मंदिर में आरक्षण चाहिए।
नहीं, मंदिर तो हमारा ही था, मंदिर की मूर्तियां हमारे हाथों से बनाई हुई थी। आपने Public Station ने भी एक इंटरव्यू किया था जहां यादव हो, पासवान जी सब मिलकर मूर्तियां बना रहे थे और फिर उन मूर्तियों को पूजने के लिए उन्हें रोका जा रहा था। तो हमारा तो अधिकार शुरू से था, अधिकार तो उन लोगों को नहीं था, लेकिन उन लोग ज़बरदस्ती मंदिर में प्रवेश करके हम ही लोग को रोकते थे। तो ये सब बातें आज भी इस देश में चल रही है, इस बिहार में चल रही है। कहीं ना कहीं ये जरूरी है। जातीय जनगणना आ गई है, अधिकार हर जगह अधिकार, मंदिर में, शिक्षक में, न्यायालय में, सचिवालय में, और हर जगह हम लोगों को अधिकार चाहिए और अधिकार के लिए हम लड़ते रहेंगे जब तक हमें हमारा अधिकार नहीं मिल जाता है।
एक आखिरी सवाल, पटना विश्वविद्यालय में आप राजनीति करते हैं, पटना विश्वविद्यालय में जो वीसी है, जो प्रोफेसर है, उनमें क्या संख्या है यादवों की, बहुजनों की, ओबीसी की, एससी की, माइनॉरिटी की, बता दीजिए जरा।
देखिए, हम लोग तो इधर 14 से हम लोग रहे तो मात्र हम लोग एक या दो कुलपति को जानते हैं जो पिछड़े वर्ग से आते हैं। अभी गिरीश कुमार चौधरी हैं, इससे पहले शायद मैं उनका नाम नहीं जानता हूँ, एक वो। और जहाँ विश्वविद्यालय में प्रोफेसरों की संख्या हुई तो अगर ओबीसी का 27% रिजर्वेशन विश्वविद्यालय में था तो मान लीजिए अभी 2 से 3% है। अगर एससी का 15% रिजर्वेशन तो मान लीजिए 1 से 1.5%, 2% है। इस तरह से आज कहीं ना कहीं आप लोग कहते हैं ना कि 30 साल के बावजूद ये स्थिति है, सही में 30 साल के बाद ये स्थिति है जहां कहीं ना कहीं पिछड़ों को आरक्षण रहते हुए इंटरव्यू में कभी रोका गया। मैं हाल ही का घटना बताता हूँ, मैं बताता हूँ, कृष्णा यादव नाम का एक लड़का जो यूजी और पीजी दोनों में गोल्ड मेडलिस्ट रहा, मधेपुरा का लड़का था, उस लड़के को इंटरव्यू में छांट दिया गया।
आप अपना बताइए ना, टेट का एग्जाम का।
गोल्ड मेडलिस्ट एक विश्वविद्यालय का समझते बहुत बड़ी चीज़ होता है, उसको इंटरव्यू में छांट दिया गया ये कहकर कि तुम्हारा इंटरव्यू अच्छा नहीं होता है। 2 बार का गोल्ड मेडलिस्ट लड़का, उसके लिए मैंने लड़ के विश्वविद्यालय से सारे रिजल्ट को मैंने रद्द करवाया और उसका जो नया रिजल्ट आया उसमें उस लड़का का नाम है। ये लड़ाई हम लोग चाहते हैं और जब तक हमें हमारा अधिकार नहीं मिलेगा हर तबके से हर जगह पर लड़ते रहेंगे।
चलिए, तो ये मनीष यादव है, पटना यूनिवर्सिटी में राजनीति करते हैं। ये साफ तौर पर कह रहे हैं जो ये आ गया है रिजल्ट को पब्लिश किया गया है बिहार सरकार के द्वारा, ये बहुत बढ़िया है, लेकिन साथ ही साथ कह रहे हैं कि आरक्षण हमें मिलना चाहिए, क्योंकि पटना विश्वविद्यालय की बात कर ले तो वहाँ पर जो प्रोफेसर की संख्या है उसमें सबसे कम OBC, SC, ST की है और जिनकी संख्या मात्र 10% 5% है वो लोग सबसे ज़्यादा सीटों पर बैठे हुए हैं। आप कैसे देख रहे हैं वीडियो को कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नाम हमारा केशव यादव है, Public Station देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद। अब आ जाइए आपका।